Hello students, welcome to the class. I hope आप सबने दिवाली अच्छे से एंजॉय कर ली होगी और अब समय है फिर से पढ़ाई की तरफ वापस लौटने का। आज हम लोग इस class में Political Science के एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं, मेथड वर्सेस अप्रोच। class में लास्ट तक बने रहिएगा और ये टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है और आपके एग्जाम में बहुत ही यूजफुल भी है, काम भी आएगा। ठीक है, तो देखते हैं आज कौन सा टॉपिक है हम लोग का। आज टॉपिक है political science method and approach. देखिए, ये एक बड़ा कंफ्यूजन रहता है कि मेथड क्या है और अप्रोच क्या है। ठीक, ये आपको अक्सर सुनने को मिलेगा और मैंने कुछ नोट्स ऐसे देखे हैं तो आप लोग कंफ्यूज ना हो जाइएगा। कुछ लोग तो यहाँ तक ये भी लिखे हैं कि मेथड और अप्रोच, उनका मीनिंग ये होता है कि मेथड और अप्रोच दोनों एक ही है। ये वाली गलती बिल्कुल मत करिएगा। मेथड और अप्रोच दोनों बिल्कुल अलग अलग चीज़ें हैं। डिफरेंस आज की इस class में आपको समझ में आ जाएगा। अगर आपको किसी बुक में या किसी नोट में ऐसा लिखा मिलता है कि मेथड और अप्रोच दोनों एक ही चीज़ हैं, प्लीज़ उस बुक को अवॉइड करिएगा, उस यूट्यूब वीडियो को या अदर को। अगर कहीं ऐसी आप class पढ़ रहे हैं जहाँ पे मेथड और अप्रोच दोनों को एक ही बताया जा रहा है, उसे मत पढ़िएगा। ये ब्लंडर है, ये बिगेस्ट ब्लंडर है। ठीक है, दोनों में बहुत माइन्यूट डिफरेंस है। अगर आप Political Science के स्टूडेंट हैं, आपको एज अ discipline पढ़ रहे हैं, तो आपको इन दोनों के बीच का डिफरेंस पता होना चाहिए। ठीक, तो हम लोग पहले मेथड और अप्रोच क्या होता है उसको समझेंगे, उनके बीच का डिफरेंस क्या है उसको समझेंगे। और आपके सब्जेक्ट में दो तरह के अप्रोचेस हैं, पहला है ट्रेडिशनल अप्रोच और दूसरा है मॉडर्न अप्रोच। तो आज की इस class में हम पहले ट्रेडिशनल अप्रोच को समझेंगे और जो मॉडर्न अप्रोच है उसको हम नेक्स्ट class में कवर करेंगे। ठीक है, तो चलते हैं class की तरफ। तो देख लेते हैं कि आज की class में हमें क्या क्या पढ़ना है। सबसे पहले तो हमें methods ऑफ स्टडी पढ़ना है, उसके बाद हमें अप्रोचेस पढ़ना है, फिर उसके बाद हमें देखना है कि मेथड और अप्रोच में डिफरेंस क्या है, और फिर ट्रेडिशनल अप्रोच जो आपके सिलेबस में भी है। तो ट्रेडिशनल अप्रोच में बेसिकली तीन अप्रोचेस हैं जो आपको पढ़ने हैं, जो आपके सिलेबस में दिया है। सबसे पहला है इंस्टीट्यूशनल अप्रोच, दूसरा है Historical Approach और तीसरा है Philosophical Approach. इन चीज़ों को अभी आगे डिस्कस करेंगे हम लोग, लेकिन उससे पहले ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम इन चीज़ों को क्यों पढ़ते हैं, जैसा कि मैंने अपनी प्रीवियस class में भी बताया है। और हाँ, अगर आप डायरेक्ट ये वाली class देख रहे हैं तो प्लीज़ जो पहले की Political Science की क्लासेस हो चुकी हैं, यूनिट वन ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, आप पहले उस यूनिट वन की क्लासेस को देख लीजिए, तब इस class पे आइएगा, तब आपकी अंडरस्टैंडिंग एक बेटर डेवलप होगी। ठीक है, तो जैसा कि मैंने पहले वाली क्लासेस में भी बताया है कि व्हाट से ज़्यादा वाई इंपॉर्टेंट है कि हमें क्यों पढ़ना है। ठीक, तो हम समझते हैं कि हमको इस अप्रोच को, ये मेथड और अप्रोच पढ़ने की ज़रूरत क्यों है।
ठीक, तो एक सब्जेक्ट के बारे में कॉम्प्रिहेंसिव अंडरस्टैंडिंग कैसे डेवलप होती है, वो उसके मेथड से एंड उसके अप्रोच से डेवलप होती है। आप केमिस्ट्री को ज़्यादा अच्छी तरीके से तब समझ पाएंगे, आप फिजिक्स को ज़्यादा अच्छी तरीके से तब समझ पाएंगे जब आपको पता होगा कि उन चीज़ों को पढ़ना क्या है। अगर आपको मेथड सही तरीके से नहीं पता होगा तो आप बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे उस चीज़ को पढ़ने में, वो सब्जेक्ट आपको बहुत ही डिफिकल्ट लगने लगेगा। इसीलिए देखिए कि बेसिकली जब आप लोग इंटर से पास आउट करके आते हैं तो आपको कुछ सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगते हैं। उसका रीज़न ये है कि शायद आप जहाँ पे पढ़े हैं वहाँ पे कुछ लोग ऐसे थे या कुछ टीचर्स ऐसे थे जिन्होंने आपको सही मेथड से नहीं पढ़ाया या सही अप्रोच से नहीं पढ़ाया। मैं किसी को क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अगर आपको हर सब्जेक्ट को सही मेथड से पढ़ाया जाए तो कोई भी सब्जेक्ट आपको कठिन नहीं लगेगा, हर सब्जेक्ट आपको इंटरेस्टिंग ही लगेगा। ठीक है, तो आपको मेथड और अप्रोच इन दोनों चीज़ों को पहले समझने की ज़रूरत है, उसके बाद आप सब्जेक्ट में जाइएगा कि आप जो भी सब्जेक्ट पढ़ते हो। तो पहला क्या हमें बेनिफिट होता है? पहला बेनिफिट ये होता है कि हमको एक कॉम्प्रिहेंसिव अंडरस्टैंडिंग मिलती है, हमें एक होलिस्टिक व्यू पता चलता है कि हमें इस चीज़ को किस तरीके से पढ़ना है, क्या पढ़ना है वो तो class में अलग-अलग तरीके से डिस्कस होगा, कैसे पढ़ना है ये भी डेवलपमेंट करना मेथड का काम है और अप्रोच का काम है। फिर देखिए जो मैंने बताया, the concept and theories will become more easier to understand by adopting proper method and approach. अगर आपने प्रॉपर मेथड और अप्रोच अपना लिया, आपको समझ में आ गया चीज़ों को कैसे पढ़ना है, तो आपका काम, आधा काम समझिए यहीं पे ख़त्म हो गया। ठीक, आगे चलते हैं। ये चीज़ मेथड और अप्रोच का डिफरेंस जो मैं बता रहा था, ये वाली मिस्टेक बिल्कुल मत करिएगा। मैंने कई जगह देखा है मिस्टेक थी जहाँ पे मेथड और अप्रोच को सेम ही बताया गया था। ये वाली मिस्टेक बिल्कुल मत करिएगा। अगर आपके एग्जाम में हो सकता है कि शॉर्ट नोट आ जाए, शॉर्ट नोट में भी ये क्वेश्चन आ सकता है, लॉन्ग में तो क्वेश्चन बेसिकली नहीं आता है, शॉर्ट में आता है। प्लीज़ ये वाली गलती मत करिएगा, ना हो तो इसका स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा। एक्चुअली दिक्कत क्या है कि ये जो मेथड और अप्रोच जो है आपके यूनिट वन में लास्ट में मेथड ऑफ स्टडी दिया है और यूनिट टू के पहला जो टॉपिक है वो अप्रोच है। बेसिकली ये जो टॉपिक है ये Political Science का नहीं है कि मेथड और अप्रोच का डिफरेंस क्या है। इसीलिए जो Political Science पढ़ाते हैं, मैंने नॉर्मली देखा है, वो मेथड और अप्रोच का डिफरेंस नहीं सही से बताते हैं, क्योंकि ये पेडागॉगी की class में होता है। पेडागॉगी एक अलग चीज़ है, वो मैं बाद में कभी आपको बताऊंगा, वो आपके Political Science में किसी काम की भी नहीं है। लेकिन आप इस चीज़ को समझिएगा कि मेथड और अप्रोच दोनों बहुत ही डिफरेंट चीज़ हैं। <clears throat> मेथड क्या होता है समझते हैं। Method is the practical way of solving any problem. For example कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, कोई भी प्रॉब्लम हो, वो Political Science में भी अलग-अलग तरह की प्रॉब्लम होती हैं, गवर्नेंस की प्रॉब्लम होती है, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक एग्जांपल मैंने वैसे आप लोगों के लिए दिया था, लेकिन मैं दूसरे एग्जांपल से समझाता हूँ जो आपको थोड़ा सा ईजी लगेगा। फॉर एग्जाम्पल कि अगर किसी डिस्ट्रिक्ट में, सपोज करिए कि आप किसी डिस्ट्रिक्ट के डीएम हैं, ठीक, उस डिस्ट्रिक्ट में कोविड के जो पेशेंट पेशेंट्स हैं वो बहुत बढ़ रहे हैं। अब आप किस तरीके से कोविड वैक्सीन की डिलीवरी करेंगे, किस तरीके से कोविड वैक्सीन को हर एक ब्लॉक में, हर एक विलेज में पहुंचाएंगे, ठीक, ये पॉलिटिकल एक प्रॉब्लम है, गवर्नेंस की एक प्रॉब्लम है कह लें। गवर्नेंस की प्रॉब्लम आई यानी आप Political Science के स्टूडेंट हैं, आपको पढ़ना पड़ेगा। अब आप किन मेथड को अपनाएंगे उन वैक्सीन्स को उन गांव तक, उन ब्लॉक तक, उन पंचायत तक पहुंचाने के लिए? आप किसी डिलीवरी वाले से कांटेक्ट करेंगे, किसी डिलीवरी फर्म से कांटेक्ट करेंगे, किसी एनजीओ से कांटेक्ट करेंगे, किसी आ, सिविल सोसाइटी वर्कर से कांटेक्ट करेंगे, तो वो क्या हुआ, मेथड हुआ। क्या किस मेथड को अपना रहे हैं अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। अब अगली बात पे आ जाते हैं, अप्रोच क्या है। अप्रोच कहते हैं, approach denotes the way how you see the problem, ठीक। अब जैसे समझिए, इसी एग्जांपल को दूसरी तरीके से समझाते हैं। अप्रोच कैसे होती है, ये बहुत ही सब्जेक्टिव टर्म है अप्रोच, ठीक है। ये इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल डिफर कर सकता है। हो सकता है कि मेरा अप्रोच कुछ और हो, आपका अप्रोच कुछ और हो, ठीक। अब सपोज कि आप दो लोग हैं, पहले ने कहा कि मैं तो भाई ऐसा है कि सीधे मैं किसी एनजीओ से कोऑपरेट कर लूँगा और एनजीओ के थ्रू वैक्सीन डिलीवर हो जाएगी। दूसरे वाले ने कहा नहीं, ये अप्रोच सही नहीं है, एनजीओ वालों ने अगर कहीं वैक्सीन को सही तरीके से संभाल नहीं पाए तो हम गवर्नमेंट चैनल के ही थ्रू जाएंगे, ठीक। तीसरे ने आया कहा कि मैं खुद जाके मॉनिटर करूंगा। चौथे ने कहा नहीं, मुझे खुद जाके मॉनिटर करने की ज़रूरत नहीं है, मैं अपने रूम में बैठ के, अपने ऑफिस में बैठ के सीसीटीवी सब जगह लगाए, मैं वहीं से मॉनिटर कर लूँगा। समझ रहे हैं, बहुत ही सब्जेक्टिव टर्म है कि मैं प्रॉब्लम को किस तरीके से देख रहा हूँ, किस तरीके से सॉल्व कर रहा हूँ। ये हो गया पहला चीज़। और मेथड क्या हो गया, मैं उसको किस तरीके से सॉल्व कर रहा हूँ। इस बात को, इस स्क्रीनशॉट को अच्छे से रख लीजिए, एग्जाम में आएगा तो गलती बिल्कुल मत करिएगा। आगे चलते हैं। अब ये बेसिकली एक डेफिनेशन है यहाँ पे जो अप्रोच की दी गई है कि what is the approach to the study of political science, की अप्रोच क्या होता है। अब यहाँ पे देख लीजिए, एक डेफिनेशन दी गई है बहुत ही क्लीशे कि an approach is the way of looking at a political phenomena then explaining it. किसी पॉलिटिकल प्रॉब्लम को, किसी पॉलिटिकल फिनोमिना को आप कैसे देखते हैं। मैंने सिर्फ एज अ गवर्नेंस का एग्जांपल दिया, यहाँ पे कुछ कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड भी हो सकता है, कंट्री में कोई लॉ है उससे रिलेटेड भी हो सकता है, दो कंट्री के बीच में कुछ रिलेशन है, जैसे अभी रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा है तो उसको कैसे देखते हैं लोग, यूरोप के लोग किसी और तरीके से देखेंगे, उनका अप्रोच कुछ और होगा, इंडिया के लोग का अप्रोच कुछ और होगा, हो सकता है अमेरिका के लोगों का अप्रोच कुछ और हो। तो अप्रोच डिफर करता रहता है, मेथड भी डिफर करता है, लेकिन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, I think जो अभी एग्जांपल दिया उससे आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो an approach is the way of looking at political phenomena then explaining it. एक ये डेफिनेशन है जो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जब एग्जाम में आएगा तो ये वाली डेफिनेशन आप लोग लिख दीजिएगा। जेसी जोहरी एक बहुत बड़े पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं हमारे इंडिया के, उन्होंने एक डेफिनेशन दी थी, an approach is the way of looking at then explaining a given phenomena which includes everything related to the collection and the selection of evidence necessary for the investigation and analysis of hypothesis। ठीक, कि कोई भी कंडीशन है तो आप उसके लिए पहले कुछ एविडेंस जुटाएंगे, फिर किस तरीके से सॉल्व करना है उन सारी चीज़ों को देखेंगे। ठीक, ये आई होप कि आपको मेथड और अप्रोच इन दोनों के बीच का डिफरेंस समझ में आ गया होगा। चलते हैं आगे। अब यहाँ पे देखिए आपके सिलेबस में दो तरह के अप्रोचेस दिए हुए हैं, ठीक है। पहला है ट्रेडिशनल अप्रोच, दूसरा है मॉडर्न अप्रोच। आज की इस class में हम लोग सिर्फ ट्रेडिशनल अप्रोच को ही डिस्कस करेंगे क्योंकि दोनों अप्रोच को डिस्कस करने में class कुछ ज़्यादा लंबी हो जाएगी। ट्रेडिशनल अप्रोच तीन तरीके के आप लोगों में डिस्कस, आप लोगों के जो कोर्स में है, पहला इंस्टीट्यूशनल, दूसरा है हिस्टोरिकल, तीसरा है फिलोसफिकल। ठीक, चलते हैं Philosophical Approach. पहला अप्रोच हम लोग इसे डिस्कस करते हैं। देखिए Philosophical Approach जो है वो सबसे पुराना अप्रोच है Political Science की स्टडी का, जहां पे हम लोग ये समझते हैं कि जैसे स्टेट है, ठीक, हमारा स्टेट है, तो स्टेट के, स्टेट को कौन से ऐसे राइट्स हैं जो उसके सिटीजन को देने चाहिए, या सिटीजन्स को कौन से ऐसे पॉलिटिकल ऑब्लिगेशंस हैं जो मानने चाहिए। जैसे हमें वोट देने का अधिकार है, तो स्टेट पहले हमें अधिकार देगा कि हाँ आप वोट दे सकते हैं, तभी तो हम वोट देने के लायक होंगे। जैसे 1947 से पहले एक मेजॉरिटी पॉपुलेशन इंडिया की थी जिसको वोट देने का राइट ही नहीं था तब। तो ये Philosophical Approach है, ठीक है। Philosophical Approach में क्या होता है कि हम चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं, इंटरप्रेट करते हैं किस टर्म में, फिलोसॉफिकल टर्म में। इसको ओल्डेस्ट फॉर्म ऑफ स्टडी है, ओल्डेस्ट अप्रोच ऑफ स्टडी है Political Science की, ठीक। It attempts to find the truth of political events and incident. ये सत्य को दिखाने की कोशिश करता है, जो राजनीतिक सत्य होते हैं उनको दर्शाने की कोशिश कौन करता है, ये दार्शनिक अप्रोच जो होता है वो करता है। अब यहाँ पे क्या हुआ, जैसे मैंने एक एग्जाम्पल दिया था पिछली वाली class में, जस्टिस, ठीक। अब जस्टिस क्या है, फॉर एग्जाम्पल, या समझ लीजिए लिबर्टी क्या है, मेरी स्वतंत्रता है, ठीक, मेरी स्वतंत्रता मेरी शरीर के ऊपर है, ये मेरी लिबर्टी है कि मैं अपने शरीर के साथ कुछ भी करूं। लेकिन क्या मेरी स्वतंत्रता ये है कि मैं बीच आ, रोड पे खुद को आग लगा दूं, ये मेरी लिबर्टी है? नहीं, वहां पे कौन आएगा, वहां पे स्टेट इंटरवीन करेगा। किस लिए? ताकि मैं खुद को नुकसान ना पहुंचाऊं, ठीक है। तो लिबर्टी कहां तक जाती है, कहां पे स्टेट का इंटरवेंशन आता है, ये सब डिस्कस करने का आइडिया कॉन्सेप्ट कौन करता है, Philosophical Approach के थ्रू के ये डिस्कस होता है कि जस्टिस क्या है, ठीक।
न्याय क्या है, समानता क्या है, इक्वालिटी क्या है, इक्वालिटी किस हिसाब से होनी चाहिए, इक्वालिटी किस हिसाब से होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल जैसे आपने कहा कि एक रेस है, रेस में हमने सबको बराबरी का हिस्सा दिया है कि सब लोग इक्वल हैं, सब लोग दौड़ सकते हैं। लेकिन अब एक बात मुझे ये बताइए, एक चार साल का लड़का है और एक बीस साल का लड़का है, आपने दोनों को सेम पॉइंट से दौड़ने के लिए कह दिया और आपने कहा कि मैंने तो इक्वालिटी दे दी, दोनों लोग समान से दौड़े, मैंने किसी को आगे पीछे नहीं रखा। लेकिन क्या ये इक्वालिटी है? एक चार साल के बच्चे की बराबरी एक बीस साल के लड़के से हो सकती है? नहीं, दोनों में डिफरेंसेस हैं। तो इक्वालिटी किस हिसाब से डिफाइन होगी? आपके अकॉर्डिंग इक्वालिटी क्या है, स्टेट के अकॉर्डिंग इक्वालिटी क्या है, इन सब चीज़ों को डिफाइन करना ये किसका काम है? Philosophical Approach का काम है। जब आगे आप लोग पढ़ेंगे, लिबर्टी भी पढ़ेंगे, जस्टिस भी पढ़ेंगे, इक्वालिटी भी पढ़ेंगे, स्टेट का क्या रोल है ये भी पढ़ेंगे, राइट्स पढ़ेंगे, अपनी अपनी ड्यूटीज़ पढ़ेंगे, तब वहाँ पे आपको Philosophical Approach काम आएगी, ठीक है। और बाकी जो मैंने बताया ये सारी चीज़ें इसमें लिखी हैं कि it is concern with the analysis of the nature and the fundamental attributes of the state, nature of political authority and political obligations. Political authority means कि स्टेट की कितनी आप, स्टेट किन किन जगह पे आपको रोक सकता है, ठीक है, स्टेट की क्या अथॉरिटी होती है, स्टेट के पास क्या पावर होती है। और ये मेथड हमेशा एजम्पशन से स्टार्ट होता है, ठीक, इस बात को ध्यान रखिएगा, इस चीज़ को, ये इस एजम्पशन से स्टार्ट होता है, ठीक। चलते हैं अगले अप्रोच की तरफ। अगला अप्रोच है Historical Approach. ये बहुत ही इंटरेस्टिंग अप्रोच है क्योंकि जिन लोगों ने पिछली वाली class में relation of political science with history पढ़ा होगा तो उसमें मैंने कोट दिया था, वो कोट मैं यहाँ नहीं बोलूँगा कि एक something like history is related with the roots and fruits of politics. आप पिछली वाली class में जाइएगा, वहाँ पे देखिएगा, class नहीं खड़ी होगी तो आप कर लीजिएगा, ठीक। तो Historical Approach में क्या होता है पहले इसको देख लेते हैं, इसमें लिखा क्या है। The historical approach serves as the best kind of laboratory for political science, ठीक है। हिस्टोरिकल हिस्ट्री क्या है Political Science के लिए? एक तरीके से लैब है। जैसे हमने देखा कि 1920 में, ठीक, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ, 1920 में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ। अब हमने देखा कि उस वो मूवमेंट एक पॉइंट पे आके स्टॉप हो गया, उसके कुछ रीजंस थे। अब हमने अगर अब हमें आज के प्रेजेंट सिनेरियो में कुछ अगर ऐसे पॉलिटिकल चेंजेस लाने हों या कुछ इस तरीके के बिल लाने हों, कुछ, कुछ भी आप समझ लीजिए, तो हम पुरानी इतिहास की तरफ देखेंगे कि उस समय जब ये प्रॉब्लम थी उस समय जब ये परेशानी आई थी, उस समय जब ये पॉलिटिकल प्रॉब्लम अराइज हुई थी, तब उस टाइम के लीडर्स ने क्या करा था और फिर उसको आज के टाइम में उस हिसाब से रिलेवेंट करके क्या हम यूज़ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो हिस्ट्री जो है वो आपको सबसे अच्छा लेसन देती है कि आप पास्ट में जो इवेंट्स हुए हैं, पास्ट में जो इंसिडेंट्स हुए हैं, उसके बेसिस पे आप आज जो अपना प्रेजेंट है उसको आप अच्छे से संभाल सकते हैं। ठीक है, It study the past incident pertaining to the society and gives insight about the utility of various institution of various times. अब जैसे अरिस्टोटल ने 158 कॉन्स्टिट्यूशंस का स्टडी करा था। अरिस्टोटल कौन है अगर आपको नहीं पता है तो जब आगे आपके next I think third semester में आप लोगों में वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट है, जब वो पढ़ेंगे हम लोग उसको भी डिस्कस करेंगे। अरिस्टोटल, प्लेटो, ये सब ग्रीक पॉलिटिकल थिंकर्स थे। उन्होंने 158 कॉन्स्टिट्यूशंस का स्टडी करा था, उसके बेसिस पे उन्होंने कुछ एजम्पशंस दिए थे, उतना डिटेल में नहीं जाएंगे। लेकिन अब उन्होंने एजम्पशंस कैसे दिए थे, उन्होंने पहले कॉन्स्टिट्यूशंस का अध्ययन करा, जिस जिस देश में कॉन्स्टिट्यूशन थे उन सभी का अध्ययन करा, उसके बेसिस पे उन्होंने कुछ निकाला, ठीक है, कुछ कंक्लूजन निकाला, फिर उसको उन्होंने अपनी जो बुक थी पॉलिटिक्स उसमें उन्होंने लिखा। ठीक, गिलक्रिस्ट एक पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, उनका एक बहुत ही फेमस कोटेशन है, ये अगर क्वेश्चन एग्जाम में आएगा तो आप लोग इसको लिख दीजिएगा। The historical approach is the chief method of studying the political phenomena. Black pen से लिखिएगा, एक दो नंबर का फायदा मिल जाता है आपको एग्जाम में। ठीक, तो हिस्टोरिकल अप्रोच क्या बेसिकली बताता है? हिस्टोरिकल अप्रोच बताता है कि आपके पास्ट में जो भी इवेंट्स में है उससे क्या चीज़ें सीख कर आप आज के पॉलिटिकल सिनेरियो में अप्लाई कर सकते हैं। और ये है आज का लास्ट अप्रोच, ये है इंस्टीट्यूशनल अप्रोच। ठीक, अब देखिए इंस्टीट्यूशनल अप्रोच में क्या आता है, इसमें जो लिखा है कि फॉर्मल और इनफॉर्मल स्ट्रक्चर हैं, उनका स्टडी जो करता है वो इंस्टीट्यूशनल अप्रोच करता है। मैं थोड़ा सा और इजी टर्म्स में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। इंस्टीट्यूशन, इंस्टीट्यूशनल अप्रोच में आपको क्या सुनने को मिलता है? इंस्टीट्यूशंस। और Political Science में इंस्टीट्यूशन जानते हैं किसको कहते हैं? जैसे पार्लियामेंट है वो एक तरह का इंस्टीट्यूशन है, प्राइम मिनिस्टर का जो पोस्ट है वो एक तरीके का इंस्टीट्यूशन है, प्रेसिडेंट है वो एक तरह का इंस्टीट्यूशन है, यहाँ की जो जुडिशरी है, जो सुप्रीम कोर्ट है वो और जो हाई कोर्ट है वो एक तरह का इंस्टीट्यूशन है। ठीक है, अब हम अगर स्टडी करना चाहें, अगर हम अध्ययन करना चाहें कि यहाँ पे हाई कोर्ट किस तरीके का होता है, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट किस तरीके का होता है और अमेरिका में सुप्रीम कोर्ट किस तरीके का होता है, यहाँ के प्रेसिडेंट की क्या पावर्स हैं, क्या रोल्स हैं, यहाँ के प्रेसिडेंट कैसे इलेक्ट होते हैं और अमेरिका में प्रेसिडेंट कैसे इलेक्ट होते हैं, तो हम क्या कौन से अप्रोच को फॉलो करेंगे? तो हम इंस्टीट्यूशनल अप्रोच को फॉलो करेंगे। क्यों? क्योंकि हम एक इंस्टीट्यूशंस की स्टडी करने जा रहे हैं। ठीक है, इंस्टीट्यूशनल अप्रोच में पॉलिटिकल पार्टी भी आ जाएंगे। जैसे इंडिया है, इंडिया में मल्टी पार्टी सिस्टम है, ठीक। अमेरिका में मल्टी पार्टी सिस्टम नहीं है, वहाँ पे बाई पार्टी सिस्टम, वहाँ पे सिर्फ दो ही पार्टीज होती हैं, ठीक। अब हम जब इस तरीके का स्टडी करेंगे तो हम कैसे समझेंगे, हम इंस्टीट्यूशनल अप्रोच के थ्रू चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे तो चीज़ें और आसानी से समझ में आएंगी। ये फ़ायदा होता है जब आपको सही मेथड पता होता है, जब आपको सही अप्रोच पता होता है कि आपको चीज़ें पढ़नी कैसे हैं, क्या पढ़नी है, ये, ये भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसके साथ क्यों पढ़नी है और कैसे पढ़नी है। अगर ये चीज़ें भी हो जाएंगी तो आपका समझिए आपका फिफ्टी परसेंट काम वहीं पे ख़त्म हो गया, ठीक। इसको स्ट्रक्चरल अप्रोच भी कहते हैं क्योंकि बेसिकली एक तरीके से स्ट्रक्चर्स का ही हम लोग यहाँ पे अध्ययन करते हैं, स्ट्रक्चर्स की यहाँ पे स्टडी करते हैं। और ये थोड़ा सा रिलेटिवली नया है, ठीक है। पहले Political Science जब, मतलब एंशिएंट टाइम में जब Political Science जब स्टडी करता था तो बड़ा ही डाइवर्स था, बड़ा ही कॉम्प्रिहेंसिव था। ये थोड़ा सा एक उससे नैरो अप्रोच है। अब सोचिए हम लोग इतने अलग अलग विचारों का अध्ययन कर रहे थे कि न्याय क्या है, संप्रभुता क्या है, सॉवरेनिटी क्या है, समानता क्या है, उसके बाद हम कहाँ पे आ गए, प्राइम मिनिस्टर पे आ गए, प्रेसिडेंट पे आ गए। तो देखिए स्कोप जो है धीरे धीरे बहुत नैरो होता चला गया, ठीक है। तो इंस्टीट्यूशनल अप्रोच में इतना ही था। और इंस्टीट्यूशनल में अप्रोच में ये भी है कि जो हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं उनका इवोल्यूशन कैसे हुआ है, जैसे इंडिया में जो पार्लियामेंट सिस्टम है उसका इवोल्यूशन कैसे हुआ है, ठीक है। इस तरीके की जो चीज़ें हैं उसका भी अध्ययन हम लोग इसमें करते हैं इंस्टीट्यूशनल अप्रोच में। तो आज की class यहीं पे ख़त्म होती है, लेकिन एक मिनट, अभी एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। ये पीवाईक्यू नहीं है, लेकिन ये आप इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आने के चांसेस हैं क्योंकि अब थोड़ा सा सिलेबस भी चेंज हुआ है। तो ये क्वेश्चन ये है, what do you mean by approaches to the study of political science, explain traditional approach in detail, ठीक है। अगर आप इस क्वेश्चन के लिखने की अभी से प्रैक्टिस करेंगे तो थोड़ा सा आपको एक हैबिट बना रहेगा कि आपको अपने अभी असाइनमेंट्स भी मिलने हैं, अभी मिड सेमेस्टर भी होना है। जब मिड सेमेस्टर आप लोगों का होगा, जब असाइनमेंट्स होगा, तो उसके लिए एक सेपरेट वीडियो आप लोगों के लिए अलग से बना दी जाएगी जिसमें आपको ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो किस तरीके से आपको टॉपिक चूज़ करना है। इन सब चीज़ों को भी डिस्कस हम लोग कर लेंगे अच्छी तरीके से class में, ठीक। तो आज की class में इतना ही। Thanks for watching this video. मिलते हैं नई class में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Bye bye.